जय हिंद दोस्तों, rakshit khanna के इस चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों आप मेरे पीछे एक मैसेज देख रहे होंगे, ये मैसेज आया है बैंक की तरफ से पेंशनर के फ़ोन पर। दोस्तों ये कुछ पैसा आया है Arrear का, चौदह सौ चौबीस रुपये आज की डेट में आया है चौदह दस दो हज़ार बाईस को। दोस्तों ये जो पैसा है ये d.A का है। जैसा आपको पता है कि जो डीआर बढ़ा चौंतीस से अड़तीस परसेंट हुआ, तो तीन महीने का दोस्तों ये Arrear है, जुलाई अगस्त सितंबर। कई पेंशनर्स कह रहे थे कि सर जो हमें Arrear मिला है एक बार आप इसे सही से कैलकुलेट कर देंगे कि जो ये Arrear आया है ये ठीक मिला है या गलत मिला है। तो दोस्तों मैंने इसकी calculation करी है और मैं आपको बताता हूं कि जो चौदह सौ चौबीस रुपये इन्हें मिला है ये ठीक मिला है या गलत मिला है। तो दोस्तों मैंने कुछ इंफॉर्मेशन मांगी इनसे। तो दोस्तों मैंने इनका रैंक पूछा, ग्रुप पूछा, क्वालिफाइंग सर्विस पूछी। दोस्तों इनका रैंक है हवलदार, ग्रुप वाई, क्वालिफाइंग सर्विस उन्नीस साल। दोस्तों पेंशनर की डेथ हो चुकी है, फैमिली पेंशन मिल रही है। दोस्तों अगर पेंशनर जीवित होते तो उनकी बेसिक पेंशन होती नाइनटीन सेवन सेवन टू, उन्नीस हजार सात सौ बहत्तर। अब चूंकि फैमिली पेंशन मिल रही है, नॉर्मल मिल रही है, इस वजह से दोस्तों हम कर देंगे उन्नीस हजार सात सौ बहत्तर का सिक्सटी परसेंट। तो दोस्तों अब इनकी बेसिक हो गई फैमिली पेंशन की इलेवन थाउजेंड एट हंड्रेड सिक्सटी फोर, ये हो गई दोस्तों इलेवन थाउजेंड एट हंड्रेड सिक्सटी फोर। अब दोस्तों जुलाई अगस्त सितंबर में चौंतीस परसेंट के हिसाब से इनकी टोटल पेंशन कितनी बनी पहले हम ये जानते हैं। इनकी बेसिक थी फैमिली पेंशनर की ग्यारह आठ सौ चौंसठ प्लस उसमें चौंतीस परसेंट d.A चार हजार चौंतीस और इनका मेडिकल अलाउंस भी है एक हजार रुपये, यानी टोटल पेंशन इन्हें मिल रही थी जुलाई अगस्त सितंबर में sixteen thousand eight hundred ninety eight. ऐसी दोस्तों अगस्त में sixteen thousand eight hundred ninety eight, ऐसी दोस्तों सितंबर में बिल्कुल सेम पेंशन। अगर दोस्तों हम अड़तीस परसेंट के हिसाब से देखें, थर्टी एट परसेंट के हिसाब से, तो दोस्तों इनकी पेंशन होती सेवनटीन थाउजेंड थ्री हंड्रेड सेवेंटी थ्री, यानी जो उनकी बेसिक थी ग्यारह हजार आठ सौ चौंसठ, अगर उसमें अड़तीस परसेंट d.A लगाएं तो होता है चार हजार पाँच सौ नौ और उसमें मेडिकल अलाउंस एक हजार रुपये। तो टोटल इनकी जुलाई अगस्त सितंबर में इनकी पेंशन बनती अड़तीस परसेंट के हिसाब से सेवनटीन थाउजेंड थ्री हंड्रेड सेवेंटी थ्री। तो दोस्तों अब Arrear कैसे निकालेंगे जुलाई से सितंबर तक का, जो इनका अड़तीस परसेंट के हिसाब से कैलकुलेशन होता जुलाई अगस्त सितंबर में जो इनकी पेंशन बनती वो बनती सेवनटीन थाउजेंड थ्री हंड्रेड सेवेंटी थ्री। इसमें से दोस्तों माइनस कर देंगे जो उनको मिल चुकी है पेंशन, कितनी मिल रही थी दोस्तों इन्हें महीने की सिक्सटीन थाउजेंड एट हंड्रेड नाइन्टी एट। तो दोस्तों कितने का डिफरेंस, चार सौ पिचहत्तर रुपए का, और Arrear कितने महीने का देना है, तीन महीने का। तो दोस्तों यहां पे हमने कर दिया इंटू थ्री, तो दोस्तों यहाँ पे आ गया चौदह सौ पच्चीस रुपये, यानी इनको जो Arrear मिला है तीन महीने का बिल्कुल सही मिला है। तो दोस्तों आप भी चेक कर लीजिए कि आपके खाते में भी ये जो पैसा है ये आया या नहीं आया d.A के Arrear का। दोस्तों ये चार परसेंट के हिसाब से आएगा, चार परसेंट के हिसाब से दोस्तों ये आपको पैसा मिलेगा आपके खाते में। तो अगर आज नहीं आया तो दोस्तों कुछ दिन बाद आपके खाते में मिलना ही है। और जो अक्टूबर की पेंशन है ये अड़तीस परसेंट d.A के साथ आएगी दोस्तों, आप ये भी चेक करिएगा, आपकी बेसिक पेंशन में अड़तीस परसेंट d.A इंक्लूड होगा। चूंकि उससे पहले आपको जुलाई, अगस्त, सितंबर का Arrear बिल्कुल ऐसे ही मिलेगा, आपके खाते में आएगा। तो दोस्तों आप अपनी बेसिक पेंशन के हिसाब से आप अपना Arrear कैलकुलेट कर सकते हैं। इनका तो दोस्तों बिल्कुल ठीक है, Arrear बिल्कुल करेक्ट है जो आज आया है। तो दोस्तों अगर इसके रिगार्डिंग आपको और कुछ पूछना हो तो आप मुझे कमेंट कर सकते हैं। video आपको अच्छा लगता है video को लाइक करें और दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। Thank you so much.